हेलो स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे chapter solving simple problems based on quadratic equations of class tenth ICSE from Selina concise book exercise six B का टेंथ सम। तो चलिए शुरू करते हैं। An area is paved with square tiles of a certain size and the number required is 128। उसने बोला है कि एक आपके पास कोई एरिया है, ठीक है जी, उसमें उसने स्क्वायर टाइल्स लगाई हुई हैं। स्क्वायर क्या होता है? जिसकी चारों साइड्स बराबर होती हैं, ठीक। तो उसने आपको नंबर ऑफ टाइल्स बता दिया कि नंबर ऑफ टाइल्स कितनी है, 128। अब आगे क्या है, if the tiles had been 2 centimetre smaller each way, अगर ये वाली जो टाइल जिसका उसने नंबर बताया हमें 128, इसको उसने बोला कि अगर 2 सेंटीमीटर इसका साइज़ छोटा कर दे, ठीक है, 2 centimeter smaller each way, 200 tiles would have been needed to pave the same area. पहले 128 टाइल्स लगाने से ये सारा एरिया कवर हो जाता था। अगर उसने बोला कि 2 सेंटीमीटर इसका साइज़ जो है वो छोटा कर दिया जाए तो कितनी टाइल्स चाहिए इस पूरे एरिया को कवर करने के लिए, उसने ये भी बता दिया हमें कितनी चाहिए, 200 चाहिए, ठीक। Find the size of the larger tile. जो लार्जर टाइल है जो कि हमने 128 लगा के पूरा एरिया कवर किया था, इसका साइज़ बताओ क्या है। Find the size of the larger tile. तो शुरू करते हैं। सबसे पहले क्या करेंगे हम लोग, नंबर ऑफ स्क्वायर टाइल्स जो हमें दी गई हैं वो कितनी है हमारे पास, 128, जो पहले वाला हमें दिया गया है, ठीक। उसके बाद देखिए, let the size of the square tile. अब हमें जो यही वाली स्क्वायर टाइल है जिसका नंबर हमें 128 दिया गया, इसका साइज़ ही निकालना है। तो सबसे पहले इसे लेट कर लेंगे, इसका साइज़ कितना है, एक्स सेंटीमीटर, ठीक है। स्क्वायर है तो चारों साइड बराबर होती हैं, तो हमने मान लिया कि इसकी साइड कितनी है, एक्स सेंटीमीटर है। अब area of one square tile, अगर साइड इसकी एक्स है तो एरिया ऑफ स्क्वायर क्या होता है, साइड इंटू साइड। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, एक्स इंटू एक्स, मतलब कि एक्स स्क्वायर, और यूनिट क्या आ जाएंगे, सेंटीमीटर स्क्वायर। फर्दर देखिए, therefore area of total tiles, total tiles जो है हमारे पास उसका एरिया कितना आ जाएगा। अब यहाँ पे देखिए एक का एरिया कितना है, x square, number of tiles कितनी है, 128, तो टोटल एरिया कितना हो जाएगा हमारे पास, 128 इंटू एक्स स्क्वायर। एरिया है तो पीछे क्या जाएगा, सेंटीमीटर स्क्वायर। अगर आपको इसकी समझ नहीं आई तो मैं आपको एक एग्जांपल लेके बताती हूँ। मान लीजिए आपने एक पेन जो है वो ख़रीदा है मार्केट से, कितने का है, वो है 5 रुपी का, ठीक है। तो मैंने आपको बोला कि आप मुझे 5 पेन लेके देना, ठीक है। तो आप फिर टोटल उसका कितने पैसे हो जाएंगे, 5 इंटू फाइव हो जाएंगे कि 5 पेन है और उसकी कीमत भी कितनी है 5, तो ये टोटल कितना हो जाएगा पैसे आपके पास, 25। तो यहीं पर भी बिल्कुल वैसा ही केस है कि एक जो टाइल है उसका एरिया कितना है, एक्स स्क्वायर, तो जो टोटल टाइल्स हैं उसका जो टोटल टाइल्स हैं वो कितनी है, 128, तो टोटल एरिया कितना हो जाएगा, 128 इंटू एक्स स्क्वायर।
फर्दर देखिए, if the size of the square tile is reduced by two centimetre, जो हमें उसने स्टेटमेंट में बोला है कि अगर दो सेंटीमीटर इसका साइज़ रिड्यूस कर दिया जाए तो क्या होगा, the size of the square tile. पहले हमें हमने क्या माना था, कितना साइज़ है इसका, एक्स, अब दो रिड्यूस कर दिया मतलब कि कम कर दिया, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, एक्स माइनस टू सेंटीमीटर, ठीक है जी। एरिया ऑफ वन टाइल, तो एरिया कितना हो जाएगा, ये वाली साइड है तो इसका स्क्वायर, ठीक है जी, सेंटीमीटर स्क्वायर। फर्दर देखिए now number of tiles will be, फिर उसने हमें बता दिया था कि अब नंबर ऑफ टाइल्स कितनी चाहिए उसे, टू हंड्रेड चाहिए, तो यहाँ पे हम क्या लिख देंगे, टू हंड्रेड। अब एक बात यहाँ पे नोट कीजिए कि ये जो सारा एरिया है जिसको उसने टाइल के साथ कवर किया है, ये दोनों केसेस में सेम है, सिर्फ टाइल चेंज हुई है कि पहले वाली टाइल का जो एरिया था या जो साइज़ था वो बड़ा था, बाद में उसने टू रिड्यूस किया, बट जो हम एरिया कवर कर रहे हैं वो तो सेम रह रहा है, ठीक है। तो that means कि जो एरिया है दोनों का वो सेम ही होएगा। तो यहाँ पे हम लोग क्या लिखेंगे, ध्यान से देखना है यहाँ पे। अगर हम पहले वाली टाइल्स, ये वाली टाइल्स लेके चलें तो इसके अकॉर्डिंग जो एरिया था, टोटल एरिया वो कितना आया था हमारे पास, one twenty eight x square, ठीक है जी। अगर हम दूसरे वाला देख के चलें, दूसरे वाला मतलब कि ये वाली साइड देख के चलें, इसके अकॉर्डिंग टोटल एरिया कितना बनेगा, अब नंबर ऑफ टाइल्स कितनी हो गई हैं, टू हंड्रेड, ठीक है। एरिया कितना है, एक्स माइनस टू का स्क्वायर, तो अब टोटल एरिया जो है ये वाला सारा वो इस वे में लिखा जा सकता है। That means कि ये दोनों बराबर हैं। यही मैंने आपको बताया कि एरिया जो है वो दोनों केसेस में बराबर रह रहा है, लिखने का तरीका बदल गया। अगर आप साइड एक्स लेके चल रहे हो तो ये आ जाएगा, अगर आप एक्स माइनस टू लेके चल रहे हो तो क्या आ जाएगा, टू हंड्रेड एक्स माइनस टू का स्क्वायर, ठीक है जी। ये स्टेप था मेन जो आपको समझना था। फर्दर तो आपको सिंप्लीफाई ही करना है, इसका होल स्क्वायर खोलो ये चीज़ आ जाएगी, टू हंड्रेड को अंदर मल्टीप्लाई किया, फर्दर सारी टर्म्स जो हैं वो एक साइड पे इकट्ठी कर ली, फर्दर इसको सॉल्व किया सिंप्लीफाई करके, ये आपका जनरल जो Quadratic equation होती है स्टैंडर्ड वो बन गई। अब आपको यहाँ पे देखना है कि अगर आपकी कैलकुलेशन इजी हो सकती है तो आप कर सकते हो। That means आप देख सकते हो कि ये सारे किस टेबल पे आते हैं इकट्ठे, किसके मल्टीपल हैं। तो ये हैं आपके पास एट के मल्टीपल। तो हम क्या करेंगे, सारी इक्वेशन को एट के साथ डिवाइड कर देंगे, ये नई इक्वेशन क्या बन जाएगी, ये वाली, ठीक है। अब आपको इसको सॉल्व करना है इधर बाय Factorisation Method और एनी अदर मेथड। अगर आप लोगों को ये चूज़ करने में प्रॉब्लम आती है कि आप लोग कौन सा मेथड लगाएं, तो उस पर भी मैंने वीडियो डाल रखी है कि आप लोग देखते ही पहचान जाओगे इक्वेशन को कि यहाँ पे कौन सा मेथड लगेगा, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप लोग देख सकते हो। फर्दर अब हम इसके बनाएंगे फैक्टर, ठीक है, क्योंकि सबसे ईजी वे जो रहता है वो फैक्टर का ही रहता है, ठीक है। तो यहाँ पे हम बनाएंगे फैक्टर। फैक्टर हम लोगों ने बनाए नाइन्टी माइनस टेन, कि अगर आप लोगों नाइन्टी और टेन को ऐड करो तो हंड्रेड आ जाएगा, अगर मल्टीप्लाई करोगे तो nine into hundred that means के नाइन हंड्रेड मिल जाएगा आपको, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए क्या कॉमन निकल सकता है, नाइन एक्स कॉमन निकल सकता है, वो हमने निकाल दिया, अंदर बच गया एक्स माइनस टेन। दूसरी साइड भी हमें वही ब्रैकेट बनानी होती है, तो यहाँ पे हमने क्या किया, टेन को निकाल लिया कॉमन और साथ में नेगेटिव को भी, क्योंकि हमें यहाँ पे माइनस टेन चाहिए था, यहाँ पे आना था प्लस, तो हमने नेगेटिव को निकाला कॉमन, ये चीज़ आ गई। अब यहाँ पे देखिए x minus ten, x minus ten दोनों में है कॉमन, तो हम बाहर निकाल लेंगे, अंदर क्या बच जाएगा हमारे पास, इधर वाली साइड पे नाइन एक्स बचा, इधर वाली साइड पे क्या बच गया, minus ten is equal to zero. अब दो का प्रोडक्ट कब जीरो होता है, या तो पहली वाली टर्म जीरो हो या दूसरी वाली जीरो हो, किया तो हमारे पास ये चीज़ आ गई, ए का ही वैल्यू टेन, ए का ही वैल्यू टेन बाय नाइन। अब यहाँ पे हमने ये चीज़ लिखी है कि जो टेन बाय नाइन है वो पॉसिबल नहीं है। अब ये चीज़ क्यों पॉसिबल नहीं है, अब मैं आपको बताऊँ कि अगर आप ये चीज़ सॉल्व करो, टेन बाई नाइन को सॉल्व करो, मतलब कि टेन को अंदर के नाइन से डिवाइड करो, कितना आएगा, वन पॉइंट समथिंग आंसर आएगा, ठीक है। तो ये है पहले वाली जो हमने स्क्वायर टाइल ली थी, ये वाली, ठीक है, एक्स। बट दूसरी टाइम उसने क्या बोला था कि टू सेंटीमीटर रिड्यूस करना है। अगर आप इसी में से वन पॉइंट समथिंग में से टू को रिड्यूस करोगे तो आंसर नेगेटिव आएगा, ठीक है। तो कभी भी किसी का साइज़ या लेंथ वो नेगेटिव नहीं हो सकता, इसलिए हम लोग क्या कर रहे हैं, टेन बाई नाइन को हम रिजेक्ट कर रहे हैं, मतलब ये यहाँ पे लिख रहे हैं कि ये पॉसिबल नहीं है। तो फिर क्या लेके चलेंगे, x is equal to ten, size of जो स्क्वायर टाइल है वो कितना आ गया आपके पास, टेन। यही हमने निकालना है। तो उसने बोला था कि जो पहले वाली स्क्वायर टाइल है बड़े वाली, उसका साइज़ निकालो, तो उसका साइज़ कितना आ गया आपके पास, टेन सेंटीमीटर। अगर छोटे का भी बोला होता है, ये वाली जो टेन रिड्यूस किया, सॉरी टू रिड्यूस किया, तो यहाँ पर आप टू रिड्यूस कर दो तो दूसरी वाली के कितना आ जाएगा, एट सेंटीमीटर आ जाएगा। बट यहाँ पे उसने बोला नहीं है सॉल्व करने को, सिर्फ पहले वाली का ही भी बोला है, ठीक है। तो ये था सारा सम। अगर स्टिल आपको किसी स्टेप में कोई प्रॉब्लम है तो आप लोग कमेंट करके पूछ सकते हो। If you like this video please hit the like button and subscribe to my channel. इससे मुझे मोटिवेशन मिलेगी ताकि मैं आगे भी ऐसी वीडियोस डालूँ।